जय माता दी, मैं पंडित प्रकाश जोशी और आज मैं बताने वाला हूँ सितंबर महीने में मकर राशियों की क्या ग्रह चाल बदल रही है, क्या होने वाला है मकर राशियों मकर राशि के साथ सितंबर के महीने में। सितंबर के महीने में देखिए, सितंबर के महीने में आपका देखा जाए तो सितंबर मकर राशि का जो स्वामी होता है वो शनि होता है। अब क्या है कि मकर राशि का स्वामी शनि होता है और मकर राशि वालों में खासियत और अवगुण क्या है। सबसे बड़ी खासियत ये होती है किसी से भी मिलते हैं तो बहुत वार्म welcome करते हैं, हंस हंस के मिलते हैं लोगों से, सबकी बात मानते हैं। लेकिन इनकी ड्रॉबैक क्या है? इनकी ड्रॉबैक ये होती है कि सितंबर जो मकर राशि वाले जो व्यक्ति है वो उनको परिवार वालों से कुछ ज़्यादा ही मोह माया होती है, जिस कारण से वो माता पिता पे बहुत ज़्यादा या भाई बहनों पे बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते या काम में ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते। ये थोड़ा सा होती है, थोड़ा लेजीनेस हो जाता है शादी के बाद। शादी से पहले ठीक रहते हैं लेकिन शादी के बाद अपने काम में ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं हो पाते हैं, कहीं ना कहीं उसी चीज़ों में उलझे रहते हैं, जिस वजह से इनका टाइम ख़राब आता है। ये तो रही पूरे वर्ष का निचोड़। अब सितंबर के महीने की बात कर लेते हैं। देखिए, सितंबर के महीने में बात कर ले तो जो शनि जो गुरु शनि जो गुरु चंडाल योग के बीच में जो फंसा हुआ है, जिस वजह से आपके कार्यों में असफलता होगी। आपकी नौकरी में है तो आपके बॉस से मतभेद ज़्यादा बढ़ जाएंगे, आपके कार्यों में प्रति आपके कार्यों में बाधाएं सितंबर के महीने में ज़्यादा आने महसूस होगी आपको। प्लस उसके साथ में कहीं ना कहीं मोबाइल या घर में कोई ना कोई चीज़ आपकी गुम होने के भी योग बनते हैं, क्योंकि कुंडली के अंदर गुरु चंडाल दोष बना हुआ है। और जब ऐसी स्थिति में मकर राशि वालों के गुरु चंडाल दोष बनता है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई धन हानि जरूर होती है। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, जो धनहानि आपकी हो रही है और आपका जो अब बॉस से नहीं बनेगी सितंबर के महीने में, उसके लिए क्या करना चाहिए आप लोगों को? आपको क्या करना चाहिए कि आप शनिवार के दिन, जो भी सितंबर के महीने में शनिवार आ रहे हैं, उसमें आप जो है सरसों के तेल का दीपक आप पीपल के पेड़ पे आप जरूर जलाएं। यदि आप जलाते हैं तो कोई भी नेगेटिव प्रभाव आपके ऊपर नहीं रहने वाला है। जय माता दी।